फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का अंसु डिजिटल क्लासेस में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSE, MTS and हवलदार का Admit Card जो जारी किया गया है उसको कैसे डाउनलोड करेंगे और अप्लिकेशन स्टेटस कैसे चेक करेंगे इसके बारे में Friends, SSE, MTS और हवलदार का Admit Card जारी कर दिया गया है सभी स्टेट के लिए आप किसी भी स्टेट से फॉर्म फिल किया होंगे आप अपने अप्लिकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं और वहीं से आप अपने Admit Card को डाउनलोड भी कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको सरकारी-resolve.com इस डफ साइट पे आना होगा उसके बाद यहाँ पे Admit Card के सेक्षन में SSE MTS Paper 1 स्टेटस Admit Card डाउनलोड पे क्लिक करना है क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज इस तरीके से ओपन होके आ जाएगा उसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है उसके बाद आपको और नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको SSE Download Link यहाँ पे मिल जाएगा Admit Card और Form Status यहीं से चेक करेंगे जैसे कि फ्रेंड्स अगर आप उत्तर परदे सेंड बिहार से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे Click Here करेंगे नहीं तो आप नीचे देख सकते हैं अगर आप दूसरे स्टेट से होंगे राजस्थान, देली, उतराखंट तो यहाँ क्लिक करेंगे और वी स्टेट नीचे दिये गया है आप देख लेंगे यहाँ पे तो आप अपने अनुसर यहाँ पे जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं उस पे यहाँ पे इसके साइड में क्लिक करेंगे जैसे ही क्लिक हीर पे आप क्लिक करेंगे क्लिक करते ही, आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा processing होगा, processing होने के बाद, तुरांट पे जो है, page, जो है, load होगा, page, जो है, reload होते ही, आप देख सकते हैं, यहाँ पे, SSE का यह website open हो जाएगा, आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है यहां पे आप तीन तरीके से आप अपने admit card को download कर सकते हैं या फिर अपने application का status चेक कर सकते हैं यहां पे सबसे पहला option है यहां पे देख सकते हैं आपको registration ID डालना होगा date of birth डालना होगा उसके बाद आपका जो exam CT है यहां पे वो select करना होगा और यहां पे इसको verify करके search कर सकते हैं दूसरा तरीका है आप यहां पे roll number अपना feel करेंगे और date of birth यहां पे डालना है उसके बाद यहां पे आप अपने exam का CT सेलेक करेंगे और उसके बाद यह capture feel करके यहां search कर सकते हैं friends तीसरा यहां पे देख सकते हैं यहां पे आपको अपना नाम के चार अक्षर यहां पे type करना है यहां पे देख सकते हैं first four characters अपने नाम का चार अक्षर यहां पे type करना है उसके बाद अपने father's name यानि पीता का नाम यहां पे चारक्षर टाइप करना है और उसके बाद डेट अब बर्थ अपना यहाँ पे select कर लेना है और उसके बाद आपका जो exam का CT है जो आपने चूच किया था form को fill करते समय वो CT यहाँ से आपको select कर लेना है इस list में से और उसके बाद यहाँ पे verify human यहाँ पे आपको इसको verify करना है जैसे 8 प्लस 7 15 होता है 15 तो यहाँ पे 15 टाइप करके और search पे click कर देना है search पे click करते ही आप देख सकता है इस तरीके से खुल के आ जाएगा यहाँ पे आपका सारा details होगा जैसे कि आपका नाम father's name, address और registration number, roll number exam किस date को होने वाला है कौन से shift में होने वाला है exam का timing क्या होगा यह सारा चीज आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन से city में आपका exam होगा और यहाँ friends सारा चीज आपको देखने को मिल जाएगा और friends यहीं से अगर आपका admit card आ गया होगा तो यहीं से आप अपने admit card को भी download कर सकते हैं जैसे कि friends exam date इस candidate का 19 तारीक और सातों महिना 2022 को है और यह जो अपने admit card download करेंगे वो चार दिन पहले यहाँ पे लिखा भी हुआ है friends कि your exam will be held on 19-7-2022 you can download and print your admit card from 15-7-2022 यानि 15-7-2022 को आप अपने admit card download कर सकते हैं यानि exam के चार दिन पहले आप अपने admit card को यहीं से download कर सकते हैं वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like जरूर करें और अपने friends के पास ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और अभी तक हमारे इस channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर लीजिए और साथ में notification बेल के आइकन वोग फिरेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपको notification मिल जाए मिलते हैं next वीडियो में